एक बाद पर फिर से स्वाववट करती हूं तो आज का टॉपिक है जो की न्यूली मदर के लिए है जो भी नए-न्य मावंती है उन्हें बहुत सारी ऐसी चीजे होती है बहुत सारी कोयरी होती है और खास करून लोगों के लिए जो अकेले रहते हैं अपने हस्बंड के साथ ज हो जाती है ध़िए उनके बच्चे के साथ कुछ प्रॉब्लम होती है या फिर जैसे हमका बच्च रोने लग जाता है उन्हें समझ ही नहीं आता कि हमारे बच्च रू क्यू रहा है तो आज मैं आपके सारे प्रिसानियों का हल लेक आए हूं आज मैं आपको बताऊंगी कि क को बिस्किप ना करें लास तक देखें तो आपको समझ आएगा कि जब भी आपका विच्चा रोता है तो इसकी प्रॉब्लम क्या है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं आप मेरा वीडियो फॉर्स टाइम देख रहें तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले यह बहुत ही जरूरी है और इसमें कोई पैसे नहीं रखते यह प्री ओफ कॉस्ट है आपको बस नीचे जो रेड कलर का सबस्क्राइब इखावा है उसे प्रस करना है उसके बगर में एक बेल आइकन होगा उसे भी द चैनल जाता है तो सबसे पहला जो रीजन है वह है हंगर जो न्यूबॉर्ड बेवि होते हैं उनका जो stomach's over tiny होता है वह बहुत जल्दी जल्दी इंपटी हो जाता है जैसे बचे ने पी कर दिया तो उनका पेट उन्हें उतना ही दूज पिया था या उतना ही फीट किया था तो उसका पेट खाली हो जाता है उस बज़े से भी रोने लग जाता है तो आपको इस चीज पर ध्यान देना है कि हर एक घंटे डेल घंटे पर तो आपको ये बात समझना चाहिए कि आपका बच्चा हंगरी है, वो इसी वज़े से रो रहा है, उसके अलावा जो second problem है, वो है sleeping, आपका बच्चा अगर सोने के mood में हैं और उस बात को आप समझ नहीं पा रहे हो, आप उसे सुला नहीं रहे हो, तो वो तब भी बहुत रोता है, तो आपको इस बात के लिए भी ध्यान रखना है, वो अगर रो रहा है, तो आप उसे feed करा के देखी क्योंकि बच्चे अफसर feed करते करते सो जाते हैं, जो newborn होते हैं, तो आपको इसे feed करा है, वो अगर सो रहा है, तो उसे सोने दे, बिल्कुल भी disturb ना करें, क्योंकि जो जो newborn होते हैं, वो 17-18 घंटे सोते ही रहते हैं, तो आपको इस बात के लिए परिसान नहीं होना चाहिए कि मेरा बच्चा बार-बार सो जा रहा है, आपको से सोने दे, तो यह दो most important region है, जिससे बच्चे रोते हैं, उसके अलावा भी बहुत सारे region हो सकते हैं, चलिए आगे बात करते हैं कि और कौन-कौन से region है, जिसके वज़े से आपका बेबी लागता रोए जा रहा है, और आपको समझ में आ रहा है, आप पैनिक हुए जा रहे हो, आपको कोई बताने माला नहीं है, तो थर्ड नंपर पे जो प्रॉब्लम है, वो है diaper change, में भी आपके बच्चे डाइपर में discomfort feeling कर रहे हैं, तो आप process करें कि हर 3 hour पे या 2 hour पे अपने बच्चे का diaper change कर दे, क्योंकि जो newborn होते हैं, वो बहुत जल्दी जल्दी अपना diaper गीला कर लेते हैं, तो आपको इस बात का भी ध्यार रखना चाहिए, कि मेभी आपका baby diaper change मांग रहा है, उसे diaper change करने क जब भी आप diaper change करें, तो पहले उसके private area को अच्छे से wash कर दे, उसके बाद ही new diaper अपने बच्चे को पहनाएं, तो ये भी एक वज़े हो सकता है, जिसके वज़े से आपका बच्चा और लागातार होए जा रहा है, आप ज़रूर चेक करें, आप एक बच्चे को चेक कर ले आपके बच्चे ने डाइबर ब्ला लाएं या फिम् выпускा कर दिया इज़े है तो आप उसका रच्वतार से चेंश करें, तो ये भी एक वज़े है, आपके बच्चे का लागातार रोने का उसके अलाबा जो आपके बच्चे का रोने का एक बहुत बढ़ी वज़े है, वह इस कि आप कुछ भी ऐसा ना खाए जिससे आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो जिसके वजह से उसे पेट में दर्द होने लग जाए तो यह भी एक बहुत बड़ा रीजन है और अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो एक बार जैसे ही आपका बच्चा बहुत जादा रो रहा है त तो आपको इस बात की समझ आएगी कि आपका बच्चा स्टुमिच बेन की होजे से रो रहा है और अगर आप टुरत डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहती तो आपको अपने घर में कॉलिक का मेडिसिन जरूर रखना चाहिए मैंने पहले वीडियो में भी बताया है कि कॉन- पेट की दर्थ से परिसान है आप 5 mm अगर आपका बिच्चा सिक्स मन्त से जादा है तो आप उसे 5 mm दे सकती है अगर चूटा है उसका ड्रॉप आता है उसमें 10 या 12 ड्रॉप देना होता है आप उसे दे दें वह बिल्कुल भी सांथ हो जाएगा वह अगर वह स्टुमिच पेन से रो रहा है या वो हंगरी है या वो sleeping mode में है या फिर वो diaper chain मांग रहा है तो यही कुछ रीजन है जिसकी वज़े से आपके बच्चे रोते हैं इसके अलाबा भी जो रीजन है वह अगर आपका बच्चा दूद पीने के बाद धकार लिया या नहीं इस वज़े यह च कंदे पर होल्ड करें और उसे अच्छे से वफ कराने की कोसिस करें जब तक बढ़ा कारना ले ले आप फाइब मिनट हो सके तो भी कोसिस कर सकते हैं और बिल्कुल भी अपने बच्चे को दूद पिला के सीधे सीधे लिटा ना दे इस वज़े से उसके पेट में गैस होने क कि प्रॉब्लम हो सकती है इस वज़े से भी आपका बच्चा रो रहा होता है तो आप दूद पिला के अपने बच्चे को हमेशा अपने कंदे पर होल्ड कर कुछ रवक कराने की कोसिस करें तो यह भी एक रीजन है बच्चे का लालातार रोने का तो इस बात को भी आपको ब क्या कर रहा है कौन सी बात उसको अभी प्रॉब्लम किस वज़े से हो रही है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है आप चेक करते रहें अगर आपका बच्चा बहुत जादा रो रहा तो पैनिक ना हो आप इन चीजों का ध्यान रखें यह जो मैंने रीजन बताया हो सकता है यह एक रीजन हो इन में से कोई एक रीजन हो आपके बच्चे का रोने का इसके अलावा तो इसके अलावा जो और रीजन हो सकते हैं वो है वान्टो हो सकता है आपका बच्चा आपके गोल्ड में आने के लिए रो रहा है बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बेड पे रहन पुसंद नहीं करते हैं आप जतना ज्यादा हो से कि उन्हों गोल्ड करके भूमें वो उस चीज में कमफ़र्ट मीं करते हैं तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि अगर आपका बच्छा ज्यादा रो रहा है तो आप उन्हें अपने गोल्ड में उठाएं आपको इस बात के भी ध्यान रखना है कि अगर आपका बच्चा लगाता है रोए जा रहा है तो तो मेब इस जादा थंद या गर्मी ना है तो आपको इस बात के लिए विध्यान रखना है कि अगर आपका बच्चा लगाता है रोए जा रहा है, रोए जा रहा है तो मेभी उसे ज़्यादा ठंड फील हो रही है या मेभी उसे ज़्यादा गर्मी फील हो रही है अगर आपको विंटर में है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हो सकता है, उसे ज़्यादा ठण फील हो रही हो, या फिर आप समर में है तो उसे ज़्यादा गर्मी लग रही हो, या रात में आपने AC के साथ उसे सुलाया है, तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि मेभी उसे ज़्यादा एसी के टिंप्रेजर के विज़े से उसे कोल फील हो रहा उस वज़े से भी बूर हो सकता है तो इन सारी बातों का आपको ध्यान रखना है आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और समझें कि मैंने जो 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 परिसानियाने लगती है, जैसे बहुत जादा पी करना, जुकाम सर्दी, बहुत सारे सिंटम्स होते हैं तो आपको उस तीदिंग प्रॉब्लम को भी पहचाना है, तो बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे, या फिर मैं भी एक वीडियो सेर करना चाहते हूं कि के साथ तब तक के लिए मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूले, आज लिए मुझे जाधत दें, बबाए एंड टेक क्यार